प्रेम योग यहां रहा तो सिर्फ एक पल के लिए मरूंगा पर तुमसे दूर रहा तो पल पल के लिए मरूंगा खत्म हो गया है क्योंकि नेपाली फिल्म प्रेम गित्री की एडवांस बुकिंग को आज से हम सभी के बीच यानि की इंडिया में शुरू कर दिया गया है और दोस्तो इस फिल्म के एडवांस बुकिंग शुरू होते ही सभी सोज हाउसपूल हो गए हैं तो दोस्तो आज के इ नेपाली फिल्म प्रेमगी 3 ने दुनिया भर से कितने करोड रुपे की एडवांस बुकिंग हासिल कर ली है और ये फिल्म बोक्स ओफिस पर कितने करोड रुपे की ओपनिंग ले सकती है क्या ये फिल्म नेपाल सिनेमा की हाइस्ट ग्रोसर बन सकती है या नहीं ये इस वीडियो में हम जानने वाले हैं तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी नेपाल के सुपरिश्टार प्रदीप खड़ का और बीटिफुल कृष्टेना गुरंगी की फिल्म प्रेमगीत 3 का इंतजार बड़ी ही बेस अबरी से कर रहे हैं और बोक्स ओफिस बोलीवूट साउस से जूड़ी सभी बड़ी अपडेट से चाहते हैं तो चलिए सुरुवात करते हैं तो दोस्तों बताते चले आपको कि नेपाल सिनेमा पहली बार किसी बड़ी फिल्म को डायरेक्ट हिंदी में इंडियन बोक्स ओफिस पर रिलिज कर रहा है जिसका नाम है प्रेमगीत 3 और दोस्तों फिल्म प्रेमगीत 3 एक लाव स्टोरी एक्शन थ्रिलर फिल्म है जी हाँ दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि सबसे बड़ी नेपाली फिल्म प्रेमगीत 3 में से एक 23 सितंबर 2022 को भारत में सिल्वर स्क्रिन पर हिट होने के लिए तयार है इस बार नेपाली फिल्म का भारत में भारी सपोर्ट और प्रचार किया गया है और वह भी इसके ट्रेलर की रिलिस से पहले और अंत में दोस्तो भारत में प्रेमगीत 3 के एडवांस बुकिंग को शुरू कर दिया गया है दोस्तो मुंबई के तीन थेयाटर में प्रेमगीत 3 फिल्म के एडवांस बुकिंग सुरू कर दी है पीवी आर मार्केट, इनफिटी मलाड, पीवी आर मार्केट, सीटी कुरला और पीवी आर एक्सपिरिया दोस्तों आपको बताते चले कि मुंबई में एडवांस बुकिंग सुरू होते ही सभी सोज हाउसपूल हो गए हैं और इस फिल्म ने मुंबई से लगभग अपने पहले ही दिन 25 से 30 लाग रुपे की शांदर एडवांस बुकिंग हासिल कर ली है दोस्तों ओडेंस के बीच फिल्म प्रेमगी 3 का बज और क्रेज काफी तगडा दिखाई दे रहा है यही वज़े है दोस्तों कि इस फिल्म के एडवांस बुकिंग ने सांदर कमाई मुंबई से कर ली है वहीं दोस्तो प्रेमगी 3 के एडवांस बुकिंग पूने में आइनोक्स अन्मोरा टाउन सेंटर और PBR फिनिक्स मार्केट सिटी में भी सुरू कर दी गई है पूने से प्रेमगी 3 ने लगबग 5 लाग रुपी की एडवांस बुकिंग हासिल कर लिये वहीं दोस्तो इंदोर यानि की मेरे शेहर में इस फिल्म के एडवांस बुकिंग को आज सुरू कर दिया गया है और इंदोर से इस फिल्म ने लगबग 2-2 लाग रुपे की टिकेट सेल कर दी है वहीं दोस्तो बात करें फिल्म के बजट की तो मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक यह फिल्म 4-5 करोड रुपे के बजट में बनी है और इंदिया में इस फिल्म को 500-800 स्क्रीन्स पर रिलिज़ किया जा रहा है दोस्तो इस फिल्म के एडवांस बुकिंग तो जोरो सोरो से चल रही है दोस्तो आप लोग इस फिल्म के टिकेट को बुक माई सो एप से जाकर बुक कर सकते हैं और अपना एरिया के बारे में जान सकते हैं कि यह फिल्म आपके एरिया में लगी है या नहीं क्योंकि इस फिल्म की कुछ ही चुनिन्दा स्क्रिंस पर लगाया गया है। दोस्तों इस फिल्म के अगर box office predictions की बात की जाए तो दोस्तों इस फिल्म के ट्रेलर को audience की तरफ से outstanding response मिल चुका है। क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के ट्रेलर में आपको हिमाले की खुशूरत locations और बहतरीन action love story देखने को मिलने वाली है। वो काफी बहतरीन है और मातर 3-4 करोड रुपे के बजट के साथ इस फिल्म को जितनी बहतरीन तरीके से बनाया गया है उससे ही आप अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तों की प्रेमगी 3 इंडियन box office पर क्या कमाल कर सकती है। यही बज़े हैं कि प्रेमगी 3 इंडियन box office पर जहां लगबग 500-800 screens पर रिलीज होकर अपने पहले ही दिन इंडिया से लगबग 1.5-2 करोड रुपे की opening ले सकती है। तो वहीं दोस्तों इस फिल्म का worldwide box office पर अपने पहले दिन का collection लगबग 5 करोड रुपे के आकड़ों को पार कर सकता है। यह दोस्तों यह फिल्म अपने पहले ही दिन दुनिया भर के box office पर अपना budget recover करते हुए एक hit film साबित होने वाली है। worldwide box office पर collection 20 करोड रुपे का हो गया तो यह film old time blockbuster बन जाएगी और नेपाल सिनेमा में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली film कहलाईगी। हाला कि दोस्तों उन्हें एक बाधा यानि की एक अडचन को पार करना था वह प्रेम इस film में hero को प्रेम और heroine को गीत के नाम से पुकारा जाता है। हीरो को दो चीजों में से एक किसी को चुनना होता है या तो राजयोग या फिर प्रेम योग आप देखना यही है दोस्तों की hero यानि की प्रदीप खड़का इन दोनों में से किसको चुनेंगे। यह तो फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा अब देखना यही है दोस्तों की क्या प्रेम गी 3 को इंडियन बोक्स ओपिस पर अपने पहले ही दिन 2 करोड रुपी की opening मिल पाती है या नहीं आपको दोस्तों क्या लगता है प्रेम गी 3 बोक्स ओपिस पर हिट होगी सुप इतने करोड की कमाई इंडिया में कर पाईगी और नेपाल में इस फिल्म के एडवांस बुकिंग कितने की हो चुकी है हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और साथ ही साथ आपके अपने चैनल बोलीवूड रिव्यू को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद ज पसुपतिनाज जे नेपाल दोस्तों